चलिए स्टूडेंट, तो कुछ डिस्कशन है आप लोगों के साथ, जैसे जो भी बच्चे भी लाइव प्रेजेंट हैं उन लोगों के साथ भी, और जो लोग इसको बाद में रिकॉर्डिंग देखेंगे यूट्यूब पर या ऐप में कहीं पे भी, तो उन लोगों के साथ भी। देखिए, जैसे bbmku में सेमेस्टर वन के एग्जाम तो कंप्लीट हो चुका है, है ना। bbmku में सेमेस्टर वन का एग्जाम कंप्लीट हो गया है मैथ्स का, बल्कि पूरा ही सेम वन कंप्लीट हो गया है। और सेमेस्टर टू में दो पेपर पढ़ना है भाई, रियल एनालिसिस और ट्रिग्नोमेट्री वगैरह पढ़ना है bbmku में। तो bbmku वालों के लिए छः मई से बैच नया शुरू हो रहा है, मिनिमम फी के साथ, एकदम कंप्लीट पैकेज होगा दोनों मैथ्स मेजर पेपर का, और उसके बाद भी बहुत सारा गाइडेंस अदर पेपर्स के। और बट यहाँ पे वीबीयू का बात है, तो विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में सेमेस्टर वन का जो मैथ्स का मेजर पेपर था, एमजे वन का जो एग्जाम होने वाला था, एमजे वन का जो एग्जाम होने वाला था तीन मई को, वो तो कैंसिल हो गया है। अब आप लोग का हजारीबाग में जहाँ यूनिवर्सिटी है वहाँ एग्जाम इलेक्शन कब है, तो बीस मई को। तो कोई भी चांस नहीं है कि बीस मई से पहले आप लोग का एग्जाम होगा, ठीक है। उसके बाद फिर से रीशेड्यूल होगा। हो सकता है कि आपका चार जून जो काउंटिंग का डेट है उसके बाद अगला डेट अनाउंस करे, ये भी हो सकता है, कोई अलग वाली बात नहीं है। और क्योंकि स्पष्ट आपके नोटिस में लिखा गया है कि आम चुनाव जो है, जनरल इलेक्शन जो हो रहा है, उस इलेक्शन की वजह से डिले किया गया, आपका एग्जाम कैंसिल किया गया, तो चांसेस है कि एग्जाम जून में होगा, ठीक है, चांसेस है। तो अब भाई यहाँ पे जो पूरा मई, आज एक से जो पूरा मई है उसमें आप लोग क्या करेंगे? और सेमेस्टर टू भी बहुत मतलब ऐसा नहीं कि टाइम देने वाला है कि छः सात महीने टाइम देगा, ऐसा नहीं है। सिर्फ सेमेस्टर वन में ही यूनिवर्सिटी बहुत टाइम देता है, बाकी सेमेस्टर पाँच महीना चार महीना पाँच महीना चार महीना ऐसे कर करके लेता है, ठीक है। तो और सेमेस्टर टू में दो पेपर है और टाइम भी कम मिलेगा, तो इसीलिए स्टूडेंट आप लोग का भी जो है क्लास है हम छः मई से शुरू कर रहे हैं। अगर छः मई तक अगले एग्जाम आप लोग का इस वाले एग्जाम का, इस कैंसिल एग्जाम का अगर डेट अनाउंस कर दिया तब तो ठीक है, फिर बैच स्टार्ट नहीं करेंगे वीबीयू के सेमेस्टर टू का। और अगर नहीं होता है बैच, अगर अनाउंसमेंट नहीं होता एग्जाम का कि भाई जो कैंसिल हुआ एग्जाम मैथ्स मेजर पेपर वन का वो कब होगा, तो फिर हम कंटिन्यूस बैच को शुरू करेंगे। और जैसे ही अनाउंस होता है तो उस बैच को स्टॉप कर देंगे sem 2 को, और तुरंत सेमेस्टर वन का रिवीजन पे आप लोग लग जाइएगा, उसमें भी हम मदद करेंगे आप लोग का रिवीजन में, ताकि जो एक दो का पेपर बचा हुआ है फटाक से देके सेमेस्टर वन निकल जाएगा, है ना। तो ये मेरा विचार है, आप लोग राय दीजिए कि क्या हम सेमेस्टर टू का पेपर, वीबीयू का सेमेस्टर टू का क्लास शुरू करें। bbmku का तो शुरू होगा ही होगा। कब से शुरू हो रहा है? तो छः मई से शाम पाँच बजे मैथ्स मेजर पेपर का ऑनलाइन क्लासेस, यूट्यूब पर भी दो चार क्लासेस फ्री होंगे, और आप ऐप पे तो कंप्लीट कोर्सेज पढ़ सकते हैं। सेमेस्टर टू का वीबीयू के लिए क्या हम क्लास शुरू करें, जैसा हम सारा सिचुएशन आपको बताएंगे, आपका एग्जाम कैंसिल हुआ है, कब तक एग्जाम होने का चांस है, इस बीच जो है सेमेस्टर टू में दो पेपर है, तो इस तरीके से सारा सिनेरियो आपको समझा दिए हैं। बताइए आप लोग कि शुरू करें कि एग्जाम के बाद शुरू करेंगे, देख लेते हैं एक बार हम। हाँ, गुड इवनिंग सभी को। अंकित सर बेस्ट रहेगा ये, शुरू कीजिए या शुरू कीजिए, ठीक है।
हाँ एग्ज़ाम के बाद ही होगा। ललन कुमार कह रहे हैं एग्ज़ाम नहीं कीजिए, सारे बच्चे कह रहे हैं कीजिए। हाँ इस तरह में बहुत लेट हो जाएगा बिल्कुल। तो सिर्फ एक स्टूडेंट जो है कह रहे हैं कि नहीं कीजिए, बाकी 19 स्टूडेंट कह रहे हैं कीजिए। तो ललन आप ऐसा कर सकते हैं, थोड़ा सा मैनेज करिए, क्योंकि भाई हम बहुत एक ही साथ दो चार को पेपर थोड़े शुरू कर देंगे, एक पेपर शुरू करेंगे और 24 आवर में सिर्फ एक घंटा उस बैच को दीजिए। उस समय आप रिवीजन मत कीजिए, एटलीस्ट क्लास को अटेंड कीजिए, लाइव लेक्चर्स को अटेंड कीजिए, नोट बनाइए, बस इतना काम करिए। बाकी जब भाई चार पाँच घंटा पढ़िए ना, रिवीजन करिए, पढ़ा हुआ है सब आप लोग का। एक अच्छे स्टूडेंट का काम यहाँ पर होना चाहिए कि वो इसके लिए रेडी होने चाहिए, क्योंकि भाई हम लोग क्या बात कर रहे हैं, सेमेस्टर वन का कोर्स कंप्लीट है, रिवीजन करवाया गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हैं, वीडियो सॉल्यूशन दिए हैं, मैराथन क्लासेस दिए हैं, बहुत सारे चीज़ दिए हैं। उसके बाद अगर हम sem 2 का शुरू कर रहे हैं तो उम्मीद है कि आप लोग सब लोग एग्री होंगे। तो 6 मई से इसका भी शाम को 5 बजे शुरू होगा, क्योंकि वीबीयू का और bbmku का सिलेबस सेम है, रियल एनालिसिस का सिलेबस ऑलमोस्ट सेम है, और दूसरा जो पेपर है उसका 80% सिलेबस सेम है। तो जैसे कि सेमेस्टर 1 में खूब विश्वसनीयता के साथ हम लोग कोर्स करवाए हैं आप लोग को, VBU bbmku को अलग अलग, जहाँ पे सेम रहा तो क्लासेस सेम दिए हैं, तो उसी तरीके से आप लोग खूब अच्छे तरीके से कंप्लीट करवाएंगे। आप लोग का भी जो क्लासेस है शुरू होगा, और कौन सा पेपर शुरू करना है ये हम लोग आपसे पूछ लेंगे। कहाँ पे? टेलीग्राम डिस्कशन ग्रुप, जो सेमेस्टर 1 का जो टेलीग्राम डिस्कशन ग्रुप है वहाँ पे हम आप लोगों से पूछ लेंगे। अच्छा, और रहा बात स्टूडेंट फी का, तो आप सबको पता होगा सेमेस्टर 1 में हम लोग आप लोगों से फी लिए थे कितना, 800 रुपीज़ लिए थे। और आपको, आप सबसे हम पूछना भी चाह रहे हैं कि आपने जो 800 फी दिया है, जो बच्चे एग्जाम दे चुके हैं उन लोगों से, क्या आपको ये लगा कि आपका फी जो है जेन्युइन, मतलब आपको रिटर्न मिला है, है ना? आप इससे सेटिस्फाइड है? उम्मीद है कि ऑलमोस्ट बच्चे सेटिस्फाई होंगे। अगर किसी को कोई दिक्कत है तो बोल भी सकते हैं। तो 800 हम लोग फी लिए थे सेमेस्टर में, मेजर पेपर एक था, उसी का सिर्फ फी लिए थे हम लोग, क्योंकि भाई बहुत सारा 100 प्लस वीडियो लेक्चर्स, फिर साथ में क्लास नोट्स, फिर इसके बाद फिजिक्स माइनर भी उसमें टीचर्स को रख करके करवाए थे, केमिस्ट्री के टीचर्स को रख करके केमिस्ट्री माइनर पढ़वाए, फिर उसके बाद मैथमेटिकल हम पढ़ाए, फिर बाकी अदर पेपर्स के भी नोट्स दिए। तो 800 में आपको कंप्लीट गाइडेंस हम लोग प्रोवाइड किए। क्योंकि अब इतना सारा सेटअप आप खुद भी थोड़ा सा मेरे जगह होगा कि सोचेंगे तो आप देखेंगे कि भाई टाइपिंग करने वाले लोग, फिर यहाँ इंटरनेट का कनेक्शन, बाकी सारी चीज़ें, इतने सारे लोग होते हैं, तो फी तो ऑब्वियस है देना होगा, है ना। तो 800 फी आप लोगों से लिए थे, आपको खूब सारा हम लोग वापस दिए हैं, रिटर्न दिए हैं उसमें, उम्मीद है कि सेटिस्फाई होंगे आप। सेमेस्टर 2 में स्टूडेंट दो पेपर है मैथ्स मेजर पेपर का, तो इसमें हम लोग जो एक मिनिमम फी लेंगे 1000। ऐसा नहीं कि हम आपसे झूठ बोल दें कि भाई 200-400 दे दीजिए उसके बाद कंप्लीट ही ना कराएं कोर्स, ऐसा नहीं, क्योंकि हम लोग पिछले 6-7 साल से, पिछले 5-6 साल से हम लोग करवा रहे हैं इस काम को, कोर्स कंप्लीट करवा रहे हैं, हर एक साल इंप्रूव कर रहे हैं। आप जो सेमेस्टर 1 में लिए हैं, जो आपको डिलीवर किया गया, उससे बहुत इंप्रूव पाएंगे सेमेस्टर 2 में। तो 1000 फी होगा जो शुरुआत में बच्चे ज्वाइन कर रहे होंगे उनके लिए, ठीक है। तो आप लोग शुरुआत में क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं, 6 मई से क्लास शुरू होगा। ऐप में जैसे सेमेस्टर 1 कोर्स परचेज किए थे वैसे कर सकते हैं। कोई डाउट होगा तो आप 2 नंबर पे कॉल कर सकते हैं, eight three four zero seven nine one nine nine four, ये ऑफिस का नंबर है।
और एक मेरा नंबर है seven four eight zero nine four nine four three four zero three, ये मेरा नंबर है और यहाँ पे ये ऑफिस का नंबर है। कहीं पे भी डाउट्स होगा तो कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, ठीक है। और मान लीजिए किसी बच्चे को बहुत फी का प्रॉब्लम है कि सर अभी अचानक अभी तो फी नहीं हो पाएगा, तो आपके पास एक सुविधा है। सुविधा नंबर वन क्या है कि आप कोर्स को इंस्टॉलमेंट में ज्वाइन कर सकते हैं, फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड दो बार पे कर सकते हैं। अगर फिर भी दिक्कत हो रहा है कि भाई नहीं फी का हमको ये भी प्रॉब्लम है कि हम फाइव हंड्रेड भी अभी नहीं दे सकते, तो भी आप हमसे बात कर सकते हैं। हम लोग क्या करेंगे, आपको आप जब सहूलियत होगा हम लोग आपको कोर्स में ऐड करवा देंगे। आपके माँ पापा या जो भी कोई पेरेंट हमको लगेगा जेन्युइन है कि भाई बात करने से, माँ पापा से बात करके, पेरेंट से बात करके ऐड करवा देंगे कोर्स में। बाकी जब आप फी पे कर सकते हैं तब बता दीजिएगा, फिर आप फी पे कर सकते हैं। तो पैसा के लिए जो क्लास है वो मिस नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि शुरू से हम लोग पढ़ेंगे तो लाइव में जो मज़ा आता है वो रिकॉर्डिंग में नहीं आता, आप सबको पता है। रिकॉर्डिंग में भाई वन पॉइंट फाइव एक्स करके जल्दी जल्दी देखना हो रहा है, लोग थोड़ा सा आलस उसमें आ जाता है, लेकिन लाइव में तो खूब मजा आता है, डाउट पूछ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे आप लोग, ठीक है। और बाकी सिलेबस तो स्टूडेंट अभी से थोड़ी देर बाद ही सिलेबस हम डिस्कस कर देंगे। सेमेस्टर टू में वीबीयू का सिलेबस क्या है, bbmku वालों का सिलेबस डिस्कस कर दिया गया है। उम्मीद है कि आपको जानकारी समझ में आया होगा। और बताइए कोई डाउट है तो आप लोग, चलिए।